सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को 10 फीसदी आरक्षण देने वाला विधेयक मंगलवार को लोकसभा में 323 मतों के साथ पास हो गया। इसके विरोध में तीन वोट पड़े। वहीं आज ये विधेयक राज्यसभा में पेश किए जाने की संभावना है, जहां सरकार के पास बहुमत नहीं है। ऐसे में यानी कि आज भी सरकार की परीक्षा है और लोकसभा में विपक्ष सहित लगभग सभी दलों ने इस विधेयक का समर्थन किया। साथ ही सरकार ने दावा किया है कि कानून बनने के बाद ये न्यायिक समीक्षा की अग्नि परीक्षा में भी खरा उतरेगा, क्योंकि इसे संविधान संशोधन के जरिए लाया गया है। लोकसभा में केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थावरचंद्र गहलोत ने विधेयक पर भी हुई चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनकी सरकार बनने के बाद ही गरीबों की सरकार होने की बात कही थी और इसे अपने हर कदम से उन्होंने साबित भी किया। उनके जवाब के बाद सदन ने तीन के मुकाबले 323 मतों से विधेयक को पारित कर दिया। इससे पहले विधेयक पर हुई चर्चा में कांग्रेस सहित विभिन्न विपक्षी दलों द्वारा इस विधेयक का समर्थन करने के बावजूद न्यायिक समीक्षा में इसके टिक पाने की आशंका जताई गई है और पूर्व में पीवी नरसिंह राव सरकार द्वारा इस संबंध में लाए गए कदम की मिसाल दी गई है। कई विपक्षी दलों का आरोप था कि सरकार इस विधेयक को लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखकर लाई है।